Hello my dear lovely student बच्चों, देखो आज मैं आप लोगों को क्या लिखना सिखाऊँगी। आज मैं आप लोगों को ओ लिखना सिखाऊँगी, ठीक है बच्चों? ओ लिखना सिखाऊँगी। ओ लिखना भी बहुत आसान है बच्चों। जिस तरीके से मैंने ओ, आ लिखना सिखाया है, सेम प्रोसेस में हम लोग ओ लिखेंगे। ओ लिखने के लिए पहले मैं ओ लिखूँगी, ओ के बाद आ लिखूँगी, उसके बाद मैं ओ लिखूँगी, ठीक है बच्चों? चलो बच्चों शुरू करते हैं मेरा आज का क्लास जो ओ लिखना सिखाऊँगी। ओके बच्चों? ओके। देखो बच्चों, जिस तरीके से मैंने ओ आ लिखना सिखाया था, सेम प्रोसेस में मैं यहाँ पर ओ लिखूँगी। ओ लिखना बहुत आसान है। ओ लिखने के लिए जिस तरीके से पहले मैंने आ ओ लिखाया था, तो क्या की थी मैं एक मुड़ी हुई रेखा खींची, फिर और एक मुड़ी हुई रेखा खींची, फिर और एक मुड़ी हुई रेखा खींची, ठीक है। फिर सेम प्रोसेस डबल और एक मुड़ी हुई रेखा और एक मुड़ी हुई या बीच से एक लकीर, फिर सेम प्रोसेस एक मुड़ी हुई रेखा और एक मुड़ी हुई रेखा, एक बीच से लकीर, उसके बाद ये दाग टानी, ठीक है। ये मेरा क्या बन गया बच्चों? ओ। ओ के बाद फिर आ। सेम प्रोसेस करेंगे हम लोग, डबल मुड़ी हुई रेखा, बीच से एक लकीर, ये ओ बना, फिर एक इधर से एक मैंने स्ट्रेट लाइन खींचा, सीधी रेखा खींची थी, मेरा क्या बन गया बच्चों? आ। पर मुझे क्या लिखना है बच्चों? ओ, ठीक है। सेम करेंगे, पहले मैं ओ लिखूंगी, एक मुड़ी हुई रेखा और एक मुड़ी हुई रेखा, ऐसे की ऐसे ही मेरा ओ बन गया। फिर एक सीधी रेखा खींचूंगी, आ बन गया। फिर इस सीधी रेखा के ऊपर से मैं एक टिक्की बनाऊंगी, ये मेरा क्या बन गया बच्चों? ओ। क्या बन गया बच्चों? ओ। सेम प्रोसेस करेंगे बच्चों। देखो ओ लिखने के लिए सेम प्रोसेस है बच्चों, यहाँ पर ध्यान से देखो। पहले मैं ओ लिखूंगी, एक मुड़ी हुई रेखा और एक मुड़ी हुई रेखा, फिर बीच से एक लकीर, एक सीधी रेखा और एक सीधी रेखा, फिर यहाँ से एक ऊपर से भी एक सोई हुई रेखा। ये मेरा क्या बन गया बच्चों? ओ। क्या बन गया? ओ। तो बच्चों ओ लिखना बहुत आसान है। सेम प्रोसेस करेंगे बच्चों, देखो सेम फिर करेंगे जिस तरीके से मैंने ये किया। मैंने यहाँ पर डॉट डॉट की हुई हूँ, इस डॉट डॉट पे मैं हाथ घुमाऊंगी, एक मुड़ी हुई रेखा, फिर डबल मुड़ी हुई रेखा, फिर डबल मुड़ी हुई रेखा, बीच से एक लकीर, फिर एक डबल मुड़ी हुई रेखा, फिर बीच से एक लकीर, एक सीधी रेखा। ये मेरा क्या बन गया? ओ। ओ के बाद आ, एक डबल मुड़ी हुई रेखा, बीच से एक लकीर, एक सीधी रेखा, फिर और एक सीधी रेखा। ये मेरा क्या बन गया? आ। इसके बाद एक मुड़ी हुई रेखा और एक मुड़ी हुई रेखा, फिर बीच से एक लकीर, मेरा ओ बना, फिर एक सीधी रेखा, फिर इस सीधी रेखा से मैं ऊपर खींचूंगी, ये मेरा क्या बन गया? ओ।
सेम प्रोसेस करेंगे बच्चों। पहले मैं एक ओ बनाऊँगी, डबल मुड़ी हुई रेखा, बीच से एक लकीर, फिर एक सीधी रेखा ओ बना, फिर एक आ की मात्रा देंगे, आ बना, फिर इस आ की मात्रा से मैं ऊपर खींचूँगी और यहाँ पर एक सोई हुई रेखा। ये मेरा क्या बन गया बच्चों? ओ। क्या बन गया? ओ। सेम प्रोसेस करेंगे बच्चों। देखो करने के लिए पहले मैं एक सोई हुई, एक मुड़ी हुई रेखा, फिर और एक मुड़ी हुई रेखा, फिर और एक मुड़ी हुई रेखा खींची, बीच से एक लकीर खींची, फिर और एक मुड़ी हुई रेखा खींची, बीच से एक लकीर, एक सीधी रेखा। ये मेरा बन गया ओ। ओ, फिर ये मैं ओ लिखूंगी सेम प्रोसेस में, फिर एक लकीर खींचूंगी, ये मेरा बन गया आ। इसके बाद सेम प्रोसेस में ओ लिखूंगी, देखो बच्चों मेरे साथ अच्छे से। फिर जो इस लकीर से इस सीधी हुई रेखा खींची मैं, यहाँ से फिर एक ऊपर से टिक्की, ये मेरा क्या बन गया? ओ। फिर एक सोई हुई रेखा, डबल मुड़ी हुई रेखा, बीच से एक लकीर और एक सीधी रेखा, फिर यहाँ बन गया ओ। ठीक है बच्चों, आसान है ना ओ बनना? I know बच्चों, ओ लिखना बहुत आसान है। आप लोग भी आशा करती हूँ बच्चों आप लोग घर पे प्रैक्टिस कर रहे होंगे वीडियो देख देख कर। अब देखो बच्चों, इस बड़ा सा ओ में मैं क्या करूँगी, कलर करूँगी, थोड़ा बहुत मैं कलर करूँगी। आप लोग अपने घर पे इसको कलर करके मुझे सेंड करोगे बच्चों, ठीक है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो होमवर्क सेंड नहीं कर रहे हैं, एक दो दिन से कोई होमवर्क आप लोगों का नहीं आ रहा है। क्यों? होमवर्क को सेंड करना है बच्चों, ठीक है, याद रहे होमवर्क को सेंड करना है बच्चों। होमवर्क करने, इसको करने के लिए पहले मैं एक ये जो मुड़ी हुई रेखा है इस पर कलर करूँगी, ठीक है। फिर इसमें कलर करने के बाद हम लोग फिर इसमें कलर करेंगे, ठीक है। इसके बाद फिर इसमें कलर करेंगे, फिर इसमें कलर करके हम ऐसे करेंगे, ठीक है बच्चों। तो आप लोग घर पे खुद से इसे कलर कीजिएगा, ओके बच्चों। और अभी मैं आप लोगों को बच्चों ओवा पढ़ाऊँगी। हम्म, चलो बच्चों ओवा पढ़ते हैं। ओवा, ये देखिए मेरा बच्चों ओवा, बोलो बच्चों मेरे साथ। ओ, आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, आ। तो बच्चों आज मैं आप लोगों को क्या लिखना सिखाई हूँ? ओ, ठीक है बच्चों, ये ओ लिखना मैं आप लोगों को सिखाई हूँ। इसके बाद औ, अंग, अह लिखना सिखाऊंगी। फिर बच्चों बोलो मेरे साथ, ओ, आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, आ। ओके बच्चों, फिर बच्चों बोलो मेरे साथ, औ से अनार। औ से क्या होता है बच्चों? बोलो मेरे साथ, औ से अनार। देखो बच्चों, औ से अनार, आ से आम, छोटा ई से इमली, बड़ा ई से ईख, छोटा उ से उल्लू, बड़ा उ से ऊन, री से ऋषि, ए से एड़ी, आई से ऐनक, ओ से उखली, औ से औरत। देखो बच्चों, ओ से मैं आज मैं आज आप लोगों को ओ लिखना सिखाई हूँ। ओ से उखली, औ से औरत, अंग से अंगूर और अ से कुछ नहीं। ओके बच्चों, आप लोगों का ये होमवर्क रहा। आप लोग इस होमवर्क को मुझे व्हाट्सएप पे सेंड करोगे, पूरा वन पेज लिख कर। ओके बच्चों, अभी के लिए बच्चों bye bye, take care, thank you.